सबसे पहले तो बहुत बहुत thank you tiger three के रिव्यू में इतना सारा प्यार देने के लिए। बहुत बढ़िया बढ़िया कमेंट्स आए, हाँ बहुत सारी गालियां भी पड़ी, लेकिन मैं तैयार थी उसके लिए, क्योंकि भाई ऑब्वियसली सबकी सोच अप्रोच एक जैसी तो नहीं होती है। लेकिन जिन भी लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, इस बीच मुझे सपोर्ट किया है, उनको तहे दिल से शुक्रिया। एंड मैं यही कहना चाहूंगी कि ये भरोसा मैं कभी टूटने नहीं दूंगी। एंड यस, इसी के साथ अब हम अपने मेन मुद्दे पर आ जाते हैं कि jawan के डायरेक्टर यानी Atlee ने कुछ बहुत ही फाड़ू अनाउंसमेंट करके हमें ये बताया है कि मैं Indian cinema को कुछ ऐसा डिलीवर करने वाला हूं जो पिछले तीस सालों में कभी भी नहीं हुआ। और मैं उनके इस स्टेटमेंट से अभी अग्री करने को तैयार हूं, क्योंकि भाई वो कोलैबोरेशन ही ऐसा ला रहे हैं sharukh khan और vijay thalapathy का, यानी हिंदी और तमिल सिनेमा के दो ऐसे लेजेंड्स जिनको देश विदेश में प्यार मिलता है अपनी इंडिविजुअल फिल्म्स की वजह से। तो सोचो जब ये एक साथ आएंगे तो कितना कमाल का सीन होगा, मतलब कोई स्कोप ही नहीं होगा कि पिक्चर ना चले या कम कमाई करे। इनफैक्ट इसमें से ये एक नॉर्थ और साउथ वाला फैक्टर भी हट जाएगा कि लोग एक्सेप्ट कर लेंगे कि हाँ ये एक धमाकेदार इंडियन फिल्म होने वाली है। जिस टॉपिक पर Atlee ने फिलहाल एक इंटरव्यू में ये बात कही है कि मैं हॉलीवुड राइटर के साथ मिलकर के एक बहुत ही अमेजिंग सी स्क्रिप्ट पर काम कर रहा हूं, जिसके एक्टर्स की अप्रोच मेरे लिए sharukh khan और vijay thalapathy ही हैं। और हो ना हो अगले साल से उनके इस पिक्चर पर काम भी शुरू हो जाएगा, क्योंकि ऑब्वियसली एक्टर्स रेडी हैं एंड वो दोनों में से किसी को चुन तो नहीं सकते। जबकि चुनने का सवाल उनके लिए नहीं था, क्योंकि जब jawan का जिंदा बंदा सॉन्ग शूट हो रहा था तो उसी के बीच में Atlee का बर्थडे पड़ा एंड Atlee ने thalapathy को भी उस पार्टी में इन्वाइट किया। तो जब sharukh khan और thalapathy आपस में मिले, मिल करके उन्होंने कुछ डिस्कशन किया एंड फिर Atlee को बुला करके बोला कि भाई अगर इन फ्यूचर तुम कभी भी दो हीरो वाली पिक्चर बनाते हो ना तो हम दोनों को कंसिडर जरूर करना, क्योंकि हम दोनों रेडी हैं। और उसी वक्त ये फोटो भी वायरल हुई थी जिसको देख करके हम लोग खूब सारे कयास लगा रहे थे कि शायद jawan पिक्चर के अंदर vijay thalapathy का कैमियो हो सकता है, पता नहीं क्या होने वाला है। लेकिन यहाँ तो कुछ और ही खिचड़ी निकल करके आई, जो कि बहुत ही कमाल की बात है ऑडियंस के लिए, क्योंकि sharukh khan, Atlee और vijay thalapathy तीनों ही बहुत अलग तरह के लोग हैं। इनका विजन बहुत अलग है सिनेमा को लेकर के। sharukh khan जो हर चीज करने में माहिर हैं, वहीं दूसरी तरफ vijay thalapathy जो अपने किलर अंदाज से सबको अपना फैन बना लेते हैं। तो तीसरी तरफ है Atlee जो कि एक ऐसा सिनेमा डिलीवर करने की कोशिश करते हैं कि ऑडियंस एकदम हुक रहे, कहीं से भी बोर ना हो एंड उनकी इंटेंसिटी पिक्चर में शुरू से आखिरी तक वैसी ही रहे। तो सोचो जब तीन ऐसे महारथी लोग अपने काम में एक साथ मिलकर के हाजिर होंगे तो क्या ही गजब की चीज निकलेगी। क्योंकि आजकल ये जो मल्टीवर्स और यूनिवर्स बन रहा है ना स्टार्स का, बड़ी अमेजिंग सी चीज है। हालांकि बहुत जल्दबाजी होगी कमेंट करने के लिए, क्योंकि अभी तो कुछ भी नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी कुछ लोग पर ना भरोसा हो जाता है। तो शोरों से वायरल हो रही थी तो मैंने सोचा आप तक बता दूं। एंड यस, अगर आप यहाँ तक आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना। एंड हाँ, tiger 3 का रिव्यू किया हुआ है और war 2 के बारे में कुछ बहुत ही मस्त सी चीज बताई है जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, चाहो तो देख सकते हो, तो प्लीज चेकआउट करना। तब तक हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then be safe, take care, love you all.